जैपूर में विधायक आवास बनाने का कारिय अब जेडिय नहीं आवासन मंडल करेगा सरकार ने यह कारिय आवासन मंडल को देने का फैसला किया है हाला कि यह फैसला भी CM इस तर पर हुआ है लेकिन सरकार की इस निर्णे के बाद जैपूर विकास प्रादीकरण की साख दाव पर है आखिर सरकार ने जेडिये को क्यों नहीं समझा इस प्रोजेक्ट के लायक हम आपको बताएंगे इस निर्णे की इंसाइड स्टोरी सरकार के इस निर्णे के बाद जेडिये की साख दाव पर है आखिर सरकार ने क्यों यह निर्णे लिया क्या सरकार जैपूर विकास प्रादीकरण की कारे प्रनाली से खुश नहीं है वर्तमान में विधायक आवास निर्मान को लेकर जेडिये की साख दाव पर लगी है जेडिये को लेकर हर व्यक्वी की जुवान पर यही चर्चा है कि आखिर क्यों बदली गई विधायक आवास बनाने की कारेकारिक एजेंसी अंदर से मिली जानकरी यह है कि यह केवल विधायक आवास बनाने की बात नहीं है यह तो साख बचाने और बनाने की भी लड़ाई है ऐसा इस्तिये कि यह प्रोजेक्ट जेडिये के पास था लेकिन अब यह प्रोजेक्ट मंडल की जोली में चला गया ऐसे में कई सवाल खड़े होते हैं क्या यहां कोई काबिल अफसर नहीं है या फिर संसादुनों की है कमी जानते हैं क्यों जेडिये से वजंदार है आवासन मंडल इस निर्णे के पीछे यह रहा एक बड़ा कारण एक साल में आवासन मंडल में आये आधा दर्जन प्रोजेक्ट मंडल के खाते में हैं 800 करोड से अधिक की राशी लोगडाउन में मंडल की आई हुई 50 करोड जेडिये के पास नहीं है कोई बड़ा प्रोजेक्ट कोई नया प्रोजेक्ट आया नहीं, पुराने भी चल रहे देरी से जेडिये के खाते में है 35 से 40 करोड की राशी लोगडाउन में जेडिये को हुई 22 करोड की आ जेडिये और राजस्थान आवासन मंडल में जमीन आसमान का अंतर है जेडिये के पास इंजीनियर से लेकर संसाधनों की कोई कमी नहीं है पिछले सालों में आवासन मंडल की साक पर भी सवाल उठते रहे हैं इसके बाद भी सरकार ने विधायक आवास बनाने की जिम्मेदारी मंडल को सौपी है कॉंग्रेस सरकार ने हाउसिंग बोर्ड को आगे बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी खुद नगरिया विकास मंत्री शांती धारिवाद लगातार मंडल को उठाने की बात कहते रहे हैं जेडिये पर तो मुख्यमंत्री अशोग गैलोत तक ने सवाल उठा दिये थे ऐसे में आवासन मंडल का कद बढ़ना लाजमी है पिछली सरकार में जेडिये बेहत सक्रिय था करीब 1400 करोड रुपे का द्रव्यवती नदी प्रजक्ट भी जेडिये के पास ही था हाला कि प्रजक्ट अब तक अधुरा ही है इसके अलावा हवा सडक एलिवेटेड रोड से लेकर करीब आधा दर्जन आरोबी के निर्मान जेडिये के पास थे वहीं आवासन मंडल पर अगुशित रूप से ताला लटका हुआ था लेकिन सरकार बदलने के बाद इन प्रोजक्ट को मूर्त रूप देने के लिए सरकार ने टी रविकांत जैसे काबिल अफसर को जेडिये की जिबमेदारी सौंप दी लेकिन क्या कारण रहे कि ना तो अभी तक यह प्रोजक्ट धरातल पर उत्रे और ना ही कोई नया प्रोजक्ट बनाय गया शायद यही बड़े कारण रहे कि राचे सरकार ने विधायक आवास बनाने का प्रोजेक्ट जेडिये से लेकर आवासन मंडल के हाथों में सौप दिया दो IAS, एक IPS, एक RPS का और करीब 25 RAS के साथ करीब साड़े 300 इंजीनियर्स की फोज होने के बाद भी जैपूर विकास प्रादी करण पिछले एक से डेड़ वर्स में कोई नया प्रोजेक्ट नहीं बना सका और सायद यही कारण रहे कि सरकार ने इस निर्ने को लेते हुए विधाईकों के लिए आवास निर्मान का कारिये जैपूर विकास प्रादी करण से लेकर आवासन मंडल को सौप दिया लेकिन सरकार के इस निर्ने के बाद अधिकारियों को ये समझ लेना चाहिए कि सरकार भी performance के आधार पर ही निर्ने लेती है वीडियो जनलिस्ट यस मातुर के साथ दिनेश कसाना, A1 TV